अब हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट एक कंसेप्ट सीखेंगे, जिसके ऊपर बेस करके हम लोग वो लास्ट में जो कैपिटल एडजस्टमेंट्स करते हैं उसको कर पाएंगे। तो अभी जो सीखेंगे उसका नाम है preparation of partners capital account. क्योंकि कैपिटल एडजस्टमेंट करने से पहले कैपिटल अकाउंट तो तैयार करना है, ठीक ना। तो ये कैसे हम तैयार करेंगे ये इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कंसेप्चुअली, ठीक है। तो याद करो ऐसे कौन सा कौन सा जर्नल था जिस जिस जर्नल में पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट आया। मान लेते हैं ये जो कैपिटल मेंटेन हो रहा है अंडर फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड, ठीक है। तो मान लो सैलरी, ये बेनिफिट दिया जा रहा है पार्टनर को, पार्टनर को दिया जा रहा है, तो उस समय दो एंट्री होता था, ठीक है। एक है एक्रूड वाला और एक है ट्रांसफर वाला। एक्रूड में हम लोग क्या करते थे, एक्रूड में हम लोग करते थे salary account debit to partners capital. इसमें क्या आता था, इसमें मान लो एस कैपिटल, बीस कैपिटल, ऐसे करके जितना कैपिटल है जितना पार्टनर का सबका आएगा। और सैलरी में मान लो एक लाख और इस जगह पे आता था फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक ना। ये पहला एंट्री आता था। उसके बाद आता था क्या, ट्रांसफर वाला एंट्री। ट्रांसफर वाला एंट्री तो एक्रूड का पहले होता था, उसके बाद जो नॉमिनल अकाउंट होता था रिकॉर्डिंग के समय, एक्रूड या तो वो रिकॉर्डिंग, जो भी नॉमिनल अकाउंट है उसको क्या करना पड़ता था, ट्रांसफर करना पड़ता था। कहाँ पे ये नॉमिनल अकाउंट है तो नॉमिनल अकाउंट में ही ट्रांसफर करना होगा। और ये जो आइटम है ये पार्टनर लोगों के साथ है तो ऑब्वियसली APPROPRIATION आइटम है, तो APPROPRIATION साइड के आइटम के लिए हम लोग जो अकाउंट मेंटेन करते हैं वो कौन सा अकाउंट है, PROFIT&LOSS APPROPRIATION। तो PL appro account debit to salary, ठीक ना। तो इसमें वन लाख वन लाख। अब जब हम लोग पीएल एप्रो बनाते थे, पीएल एप्रो जब हम लोग बनाते हैं इसके ऊपर बेस करके पीएल में एंट्री आता है टू सैलरी।
ठीक है, इस जगह पे सैलरी हेडिंग आता है और नीचे आता है एस कैपिटल और बीस कैपिटल बोल के fifty thousand fifty thousand that is one lakh, इसके ऊपर बेस करके। मगर याद रखना, जब हम लोग कैपिटल का एंट्री करेंगे उस समय वो इसके ऊपर बेस करके वो होगा। अब एक चीज है, अब एक चीज है, या तो तुम अब जो कैपिटल अकाउंट है ए के लिए अलग अकाउंट मेंटेन कर सकते हो, बी के लिए अलग कैपिटल अकाउंट मेंटेन कर सकते हो, या तो फिर जैसे हम लोग वो क्लास 11 में डबल कॉलम कैश बुक सीखे थे ना कि एक ही तो है, वही पर्टिकुलर वही डेट, सिर्फ एक काम करते अकाउंट के लिए एक कॉलम बढ़ा देते, तो उस जगह पे जो ऐड करते थे ना वही वाला कंसेप्ट इस जगह पे यूज करेंगे कि दोनों का कैपिटल बनाना है तो दोनों के लिए अलग-अलग दो तीन चार जितना पार्टनर होगा सबके लिए अलग-अलग कैपिटल लेजर अकाउंट बनाएंगे। नहीं, हम लोग एक काम करेंगे, इसको लिखेंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। सुनना अच्छी तरीके से, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट लिखेंगे, ठीक है ना, किसी का नाम नहीं लिखेंगे। उसके बाद जितना पार्टनर होगा सबके लिए अलग-अलग एक कॉलम, ठीक है। जैसे ये देखो, ये होगा तुम्हारा डेबिट साइड, ये होगा क्रेडिट साइड, इस जगह पे पार्टिकुलर्स, इस जगह पे ए अमाउंट रुपीज, ए मतलब एस का कैपिटल अकाउंट ये, जैसे कैश का होता था और साइड में बैंक कॉलम मतलब बैंक अकाउंट, उसी हिसाब से ये ए का है और ये बी, बी का है। पार्टिकुलर्स एक्सपेक्ट है तुम लोगों को समझ में आ रहा है, ये ए का कॉलम और ये बी का कॉलम, ठीक है। तो इसलिए हम लोग को अलग-अलग से ए के लिए अलग अकाउंट, बी के लिए अलग से कैपिटल अकाउंट मेंटेन करना नहीं पड़ रहा है, टाइम का सेविंग्स हो रहा है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, इसके ऊपर जो एंट्री होगा ना वो इसके ऊपर बेस करके होगा, ये जर्नल के ऊपर बेस करके होगा, क्योंकि ये वाला जो जर्नल था इसमें कैपिटल अकाउंट है कहाँ पे, ये तो पीएल अप्रॉक्स सैलरी, और जो कैपिटल अकाउंट का इन्वॉल्वमेंट है वो कौन से जर्नल पे है, वो जो रिकॉर्डिंग वाला जर्नल है उसमें ही तो कैपिटल अकाउंट का इन्वॉल्वमेंट है। तो इसके ऊपर बेस करके जो लेजर पोस्टिंग होगा वो इस जगह पे होगा, तो कर देते। यही तो हम लोग क्लास 11 में सीखे थे और इसीलिए क्लास 11 में यही चीज़ बार-बार हम लोग बोल रहे थे कि अकाउंट्स में सिर्फ एक ही चीज़ सीखने का है, वो है जर्नल, और जर्नल के ऊपर लेजर पोस्टिंग, और कुछ नहीं है। तो एक काम करते हैं, इस जगह पे क्या लिखेंगे, बाय सैलरी, बाय सैलरी बोल के ए के कॉलम पे फिफ्टी थाउजेंड और ये बी के कॉलम पे फिफ्टी थाउजेंड, खत्म। तो ऐसे ही जितना होगा, अब ये सैलरी के जगह पे अगर तुम कमीशंस कर दो तो बाय कमीशंस, और वही कमीशंस इस जर्नल के थ्रू वो पीएल अप्रो में चला जाएगा। अब जो भी है, अब इसके जगह पे एक काम करते हैं, वो वाला लास्ट में जो किए थे ना, देखो आ, ये वाला, ये देखो बहुत अच्छी तरीके से देखना, ठीक है। अब कैपिटल एडजस्टमेंट सीखेंगे, क्योंकि ये डिस्कशन से हम लोगों को पता चल चुका है कि ये पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कैसे मेंटेन होता है। क्योंकि पार्टनर्स कैपिटल अगर क्रेडिट करेंगे, ये क्रेडिट है ना, अगर क्रेडिट करेंगे इसका मतलब क्या है, कैपिटल अकाउंट का बैलेंस बढ़ेगा, और डेबिट मतलब liability, partners capital capital liability, अगर डेबिट करेंगे तो इसका बैलेंस घटेगा। इसलिए सैलरी इस जगह पे आएगा, कमीशंस आएगा, बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आएगा। जो जो कारण से कैपिटल का बैलेंस बढ़ेगा वही वही कारण इस जगह पे कई साइड में आएगा। ये तुम लोगों को समझ में आ चुका है, क्योंकि क्रेडिट होगा तो कैपिटल का बैलेंस बढ़ेगा। और क्या आएगा, by share of profit, share of profit या तो फिर PL appro, share of profit नहीं लिखेंगे, सॉरी, इस जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे पीएल एप्रो, क्योंकि पीएल एप्रो से जो आता है ट्रांसफर होके क्या वो लास्ट वाला जो प्रॉफिट है पीएसआर के हिसाब से जो डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, तो पीएल एप्रो बाय पीएल एप्रो बोल के लिखेंगे। जिस जिस कारण से जो कैपिटल अकाउंट का फंड का बैलेंस बढ़ता है वो क्रेडिट साइड में आता है, जिस किस कारण से घटेगा वो इस साइड में आएगा। जैसे इस साइड में और क्या आएगा, इस साइड में इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, क्योंकि इसके कारण से जो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस है वो कम हो जाता है, ठीक है। और, और क्या आएगा, अगर मान लो ड्राइंग हो, अच्छा चलो ड्राइंग को अभी नहीं बोलेंगे, तो ये सब आएगा। तो इस तरीका से हम लोग को पता चल चुका है कि कैसे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को मेंटेन करना पड़ता है, ठीक है। अब, अब ये वाला चीज देखो, बहुत अच्छी तरीके से देखना प्लीज। ये जो प्रॉफिट हुआ था उसको जब हम लोग बांट रहे थे, ये चार लाख हुआ था ना, चार लाख हुआ था, इसको हम बांट रहे थे two lakhs, one lakh sixty thousand, forty thousand. Guarantee कौन प्रोवाइड किया था, गारंटी प्रोवाइड, प्रोवाइड किया था ए और बी मिलके, तो ए और बी मिलके प्रोवाइड किया था, तो इसलिए वो फॉर्म का रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। फॉर्म का क्या है, सिर्फ चार लाख को पीएसआर के हिसाब से बांट देना है। तो इस हिसाब से ए को मिला two lakhs, one lakh sixty, forty thousand, ठीक है। तो यही वाला पीएल अप्रूवल के इस जगह पे आ जाएगा ना, इस जगह पे एक काम कर लेते हैं, इस जगह पे नया बना लेते हैं।
ठीक है। अब ऊपर में A B C partners capital, ये तुम लोगों को पता चल चुका है। और इस जगह पे ए बी सी, अब इस जगह पे बाय पी एल एप्रो बोल के कितना आएगा ये वाला figure, two lakh one lakh sixty forty thousand, क्योंकि लेजर पोस्टिंग हो रहा है ये टू लाख वन लाख सिक्सटी और फोर्टी थाउजेंड। अब इसके बाद ये भी तो जो कैपिटल एडजस्टमेंट है ये भी तो देना होगा, इसका भी तो इंपैक्ट आएगा, क्योंकि ए और बी मिलके सी को जो डेफिशिएंसी अमाउंट है टेन थाउजेंड वो मेकअप कर रहा है, तो ए को देना है फाइव थाउजेंड, बी को देना है फाइव थाउजेंड और सी को मिलेगा टेन थाउजेंड। तो ये जो जर्नल है इसका भी तो इंपैक्ट देना है। तो क्या करना होगा, बहुत अच्छी तरीके से देखना। तो ए और बी के कैपिटल में टू सी कैपिटल बोल के आएगा, ये देखो बहुत अच्छी तरीके से देखना है। ए और बी जो हम लोग कॉन्ट्रैक्ट करते थे ना, cash account debit to capital, cash में टू बैंक बोल के आता था और बैंक में बाई कैश बोल के आता था, सेम सेम कुछ अलग नहीं है। तो ए में टू सी बोल के आएगा, बी कैपिटल में भी टू सी बोल के आएगा। तो एक काम करते हैं, इस जगह पे टू सी कैपिटल बोल के ए के कॉलम में फाइव थाउजेंड और बी के कॉलम में फाइव थाउजेंड, ठीक है। और सी के कॉलम में क्या आएगा, ए बी आएगा, बी भी आएगा, इसलिए by S capital B capital बोल के दोनों अमाउंट किसके फाइव थाउजेंड फाइव थाउजेंड कहां पे आ जाएगा, सी के कॉलम में, इसलिए इस जगह पे आ जाएगा by S capital by B's capital बोल के सी के कॉलम पे, इस जगह पे फाइव थाउजेंड, इस जगह पे फाइव थाउजेंड। ये तो सी का कॉलम है और ये तो ए बी का, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब सी ए और बी से ले रहा है, और इसका मतलब क्या हुआ, ए और बी, ए और बी सी को दे रहा है। अच्छी तरीके से एक बार वीडियो फिर से देख लेना है। ये मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, सिर्फ लेजर पोस्टिंग कर रहा हूं। A's account, B's account debit to C's account, तो सीज अकाउंट बोल के सीज कैपिटल अकाउंट बोल के ए के कॉलम पे और बी के अकाउंट में, अकाउंट मतलब भी तो कॉलम, और जस्ट उल्टा सी के कॉलम में भी तो आएगा by A's capital account B's capital account बोल के सीज कैपिटल अकाउंट में फाइव थाउजेंड फाइव थाउजेंड। जो मैंने किया था ना कैश बुक में cash account debit to bank, तो कैश अकाउंट में टू बैंक बोल के लिख रहा था और बैंक अकाउंट में बाय कैश बोल के लिख रहा था, बात तो वही है। ए बी में टू सीस कैपिटल और सीस कैपिटल में by S, by S capital by C's capital, simple. तो ये पहला होगा, ये पहला होगा और उसके बाद ये फॉर्म तक रिस्पॉन्सिबिलिटी था, उसके बाद कैपिटल एडजस्टमेंट हो रहा है, जिसको जो देना है, जिसको देना है वो दे रहा है, किसके थ्रू, ये कैपिटल एडजस्टमेंट के थ्रू, सिंपल सा बात है, ठीक है। तो इस जगह से कैपिटल अकाउंट कैसे मेंटेन करना है और कैसे ये सब का पूरा इंपैक्ट दिखाना है वो हम लोगों को समझ में आ चुका है, ठीक है। चलो।